गाइज आज का दिन बहुत स्पेशल है। मैं आप सभी को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे विश करता हूं और आज हमारी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच बेस्ट स्मार्टफोन्स के बारे में जो आप बीस हजार रुपए के प्राइस टैग पे खरीद पाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो हमारी लिस्ट में पांचवें नंबर का जो फ़ोन है वो है वन प्लस की तरफ से Nord CE 2 Lite। इस फोन में आपको 6.59 इंच का full H D plus one twenty hertz का I P S L C D display देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही इसके स्क्रीन में मिलेगा आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी। तो इस प्राइस रेंज में हमें लगभग सभी स्मार्टफोन एमोलेड डिस्प्ले के साथ देखने को मिल रहे हैं। तो इसमें जो I P S L C D display दिया गया है वो एक डाउनर है स्मार्टफोन का। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिलेगा और इस फोन का AnTuTu स्कोर है सिर्फ फोर लाख फाइव थाउजेंड। और अगर आपको स्मार्टफोन में थोड़ा और बेटर परफॉर्मेंस चाहिए तो इसमें वर्चुअल रैम एक्सपेंशन का भी ऑप्शन दिया गया है। अब बढ़ते हैं इस फोन के कैमरा की तरफ। तो इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है और इससे आप सिर्फ फुल एचडी वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। बात करें फ्रंट कैमरा की तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और इससे भी आप सिर्फ फुल एचडी वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 5000 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 33 वॉट की सुपर वूक चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 30 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इस फोन में आपको 6 5G बैंड देखने को मिल जाते हैं। बात करें इस फोन के वेट की तो 195 ग्राम और मोटाई है 8.5 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक और ब्लू। इस फोन के six plus one twenty eight G B वाले वेरिएंट का अभी जो लिस्टेड प्राइस है वो है 19,000 और करंटली इस पे आपको एक हजार रुपए का बैंक ऑफर देखने को मिल जाएगा। तो इस स्मार्टफोन के साथ आप तभी जाओ जब आपको एक वन प्लस का ही स्मार्टफोन खरीदना है, अदरवाइज इस स्मार्टफोन को आप स्किप कर सकते हैं। और अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर के फ़ोन की तरफ और ये फ़ोन है iQOO की तरफ से Z5। इस फ़ोन में आपको 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का I P S L C D display देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही इसमें आपको HDR10+ का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। बात करें प्रोसेसर की तो इस स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन 778G देखने को मिलता है, जो कि 6 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस है और इस फोन का ऑन टू do score है 5,11,000 और बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस के लिए इसमें आपको लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है और इससे आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। इसके साथ ही इस फोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। तो यहाँ पे आपको 4K वीडियो शूट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि Nord CE 2 Lite में मिसिंग था। अब बात करते हैं इस फोन की बैटरी की तो इस फोन में आपको 5000 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलेगी 44 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 23 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इस फोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा, 3.5 mm जैक देखने को मिल जाएगा और इसके साथ ही इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाएगा। बात करें इस फोन के वेट की तो वो ग्राम और मोटाई है 8.4 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, आर्किटेक्ट डॉन और मिस्टिक स्पेस। इस फोन का eight plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आप करंटली बीस हजार रुपए में खरीद पाएंगे। तो हम जितने भी स्मार्टफोन्स बताते हैं हमारी वीडियोस में, उन सभी का हम बेस्ट बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं कि आपके लिए आसान हो जाए इन स्मार्टफोन को बेस्ट प्राइस पे खरीदने के लिए। और अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के फ़ोन की तरफ, और ये फ़ोन है Redmi की तरफ से Note 11 Pro Plus। इस फ़ोन में आपको 6.67 इंच का एक बड़ा फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और इसके साथ ही इसके स्क्रीन में दिया गया है गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिलता है और इस फोन का ऑन स्कोर है फाइव लाख एट थाउजेंड। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में आपको 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिल जाता है, मगर इससे आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे 30 एफ पी एस पे। और बात करें इस फोन के फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा और इससे भी आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे 30 एफ पी एस पे। 5000 एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 15 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। इस फोन में आपको सात फाइव जी बैंड देखने को मिल जाएंगे, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा और इसके साथ ही इसमें आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिल जाता है। बात करें इस फोन के वेट की तो वह है 202 ग्राम और मोटाई है 8.1 mm। तो ये फोन थोड़ा भारी है। ये फोन आप तीन कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक, ब्लू और व्हाइट। इस फोन का six plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट आप करंटली उन्नीस हज़ार रुपये में खरीद पाएंगे और इसके साथ ही इसमें आपको एक हज़ार रुपये का बैंक ऑफर भी देखने को मिल जाएगा। तो ऑल्दो स्मार्टफोन में हमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, मगर इसमें आपको वाइड वन एल वन का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आप H D R content stream नहीं कर पाएंगे। और इसके साथ ही इस फोन के फ्रंट कैमरा में काफी ज्यादा स्किन स्मूथनिंग देखने को मिलती है, जो कि शायद सभी लोगों को पसंद ना आए। तो अगर आपको ये वीडियो यहाँ तक पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कर दो, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि ऐसी ही अच्छी वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहे। और अब इस लिस्ट में बचे हैं सिर्फ दो फ़ोन, और जो फ़ोन हमारी लिस्ट में सेकंड पोजीशन पे है वो है Realme की तरफ से Narzo 50 Pro। तो इस फ़ोन में आपको 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही इसके स्क्रीन में मिलेगा आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी, और ये स्मार्टफोन आता है एच डी आर टेन प्लस के सर्टिफिकेशन के साथ। बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो इसमें आपको मीडियाटेक डिमेंसिटी 920 देखने को मिलेगा और इस फोन का ऑन टू स्कोर है फाइव लाख फाइव थाउजेंड। तो परफॉर्मेंस भी हमें स्मार्टफोन में डिसेंट देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है और इससे आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे 30 एफ पी एस पे। इसके साथ ही इस फोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे भी आप सिर्फ फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे 30 एफ पी एस पे। ऑल्दो स्मार्टफोन का कैमरा अब एवरेज परफॉर्म करता है, मगर इसमें कंसिस्टेंसी मिसिंग है। इस फोन में आपको 5000 एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिल जाएगी 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है सिर्फ 31 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। ये smartphone out of the box Android 12 पर रन करता है। इसके साथ ही स्मार्टफोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा। बात करें इस फोन के वेट की तो 181 ग्राम और मोटाई है 7.9 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक और ब्लू, इस फोन का six plus one twenty eight G B वाले वेरिएंट का अभी जो लिस्टेड प्राइस है वो है ट्वेंटी टू थाउजेंड और करंटली इस पर आपको पंद्रह सौ रुपये का बैंक ऑफर देखने को मिल जाएगा। तो इस स्मार्टफोन के साथ रेस्ट्रिक्शन है, इसमें आपको मेमोरी एक्सटेंड करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। इसके साथ ही इसमें आपको काफी ज्यादा प्री इंस्टॉल्ड ब्लोटवेयर्स भी देखने को मिलते हैं। तो अगर आपने स्मार्टफोन को खरीदने का मन बना लिया है तो मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन ये होगा कि आप थोड़ा पैसा और खर्च करो और Realme 9 Pro Plus के साथ। और फाइनली हम आ गए हैं अपने लिस्ट के नंबर वन पोजीशन के फ़ोन पे और ये फ़ोन है सैमसंग की तरफ से M52। इस फ़ोन में आपको 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और विदाउट अ डाउट ये इस लिस्ट का सबसे बेहतरीन डिस्प्ले है। बात करें प्रोसेसर की तो इस स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन 778G देखने को मिलेगा और इस फोन का ऑन टू डू स्कोर है फाइव लाख टू थाउजेंड। तो सरप्राइजिंगली सैमसंग के बजट स्मार्टफोन में हमें एक अच्छा परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाता है। अगर एक चीज़ में ये स्मार्टफोन बहुत अच्छा है वो है इस फोन का कैमरा। इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है और इससे आप 4K वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप और इससे आप फुल एचडी वीडियो ले पाओगे 30 FPS पे। 5000 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है। साथ ही ये फोन सपोर्ट करता है 25 वॉट तक फास्ट चार्जिंग, मगर इस स्मार्टफोन के बॉक्स में आपको सिर्फ 15 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा जो कि लेता है दो घंटा दस मिनट इस फोन को 100% चार्ज करने में और ये काफी ज्यादा आउटडेटेड है। इस फोन में आपको 11 5G बैंड देखने को मिल जाएंगे जो कि इस लिस्ट में सबसे ज्यादा है और इसके साथ ही इसमें आपको करियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा और इसके साथ ही इसमें हमें नॉक्स की मल्टी लेयर सिक्योरिटी भी देखने को मिल जाती है। बात करें इस फोन के वेट की तो 173 ग्राम और मोटाई है 7.4 mm। ये फोन आप दो कलर ऑप्शन में खरीद पाएंगे, ब्लैक और ब्लू। इस फोन के six plus one twenty eight G B वाले वेट का अभी जो लिस्टेड प्राइस है वो है बाईस हजार पाँच सौ रुपये और करंटली इस पर आपको एक हजार रुपये का बैंक ऑफर देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको ये स्मार्टफोन खरीदना है तो नेक्स्ट सेल का इंतजार करिए क्योंकि ये फोन आपको आराम से बीस हजार रुपए के अंदर देखने को मिल जाएगा। और अब फाइनली बात कर लेते हैं मेरे वर्डिक्ट की और करंटली जो स्मार्टफोन सबसे बेस्ट वैल्यू फॉर मनी देता है बीस हजार रुपए के प्राइस टैग पे वो है सैमसंग का M52। इस स्मार्टफोन में आपको एक जबरदस्त डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा और साथ ही इसमें आपको एक अच्छा कैमरा भी देखने को मिल जाता है। ऑल्दो आपको फास्ट चार्जिंग से थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा मगर स्टिल ये स्मार्टफोन ओवरऑल एक अच्छा पैकेज है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हो, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर आपको जानना है best smartphone under 25000 के बारे में भी तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।